Hey guys welcome back. तो करंटली bitcoin की price थर्टी थाउजेंड डॉलर्स के अराउंड आ गई है। एंड कल मैं आपको बता रहा था कि पॉसिबली एक जंप जो है वो हमको देखने को मिल सकता है, जो maybe thirty thousand, thirty thirty one thousand dollars के आसपास में भी है, लेकिन उसके बाद करेक्शन के चांसेस यहाँ पर हो सकते हैं। तो कुछ कुछ फैक्टर्स है जो आपको बताऊँ, क्योंकि कल का दिन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, जिसके बारे में हम पिछले कुछ दिनों से बात कर रहे थे। और साथ में यहाँ पर फाइनेंस मिनिस्टर ने भी, हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने यहाँ पर crypto रेगुलेशन को लेके कुछ चीज बोली है, तो वो भी मैं चाहूंगा आप लोगों से यहाँ पर शेयर करूं। तो bitcoin का update देखेंगे, लेकिन उससे पहले देखते हैं हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने यहाँ पर क्या बोला।
Similarly, there are other very, uh, pressing issues, uh, such as, uh, cryptocurrencies. We've seen so many collapses, uh, such, uh, shocking developments in the crypto world. Even that requires, uh, the G20 to give its time. We are pressing with some kind of a proposal. The IMF is giving a paper, the FSB is giving a paper. Again, India presidency taking that on board and taking up the cause of a common framework with which all countries can deal with this matter. We are not expecting them to agree to it, but at least discuss it, uh, IMF and FSB's papers.
तो जैसा यहाँ पर आप देखोगे, अभी रिसेंटली india के अंदर जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी india के पास आ गई, तो हर कंट्री को ये मिलती है जो अपने एजेंडाज जो हैं उसके ऊपर टॉपिक पे डिस्कशन करते हैं। तो अभी अगर आप देखोगे, इससे पहले इंडोनेशिया के अंदर हुआ था, तो उन्होंने भी crypto को लेके कुछ सजेशंस और डिस्कशन किए थे। एंड india यहाँ पर फर्दर crypto के रेगुलेशन को लेके आगे चीज़ों को फर्दर लेके जा रहा है। अब अगर आप यहाँ पर देखोगे, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने ये बोला है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है बोलने का। उन्होंने यहाँ पर बात करी कि रिसेंट अगर आप कोलैप्सेस देखो, कोलैप्सेस जैसे लूना हो गया, एफटीएक्स का जो केस यहाँ पर हुआ है, एफटीएक्स कांड <laughs> वो जो यहाँ पर हुआ है, एंड जो रिसेंट डेवलपमेंट्स हुए हैं, और डेवलपमेंट्स में ये नहीं बोला कि अच्छे शॉकिंग डेवलपमेंट्स, तो इन अ वे वो नेगेटिव चीजों को हाईलाइट करते हुए बोल रहे हैं कि crypto स्पेस में जो नेगेटिव डेवलपमेंट्स हुए हैं उसको डील करने के लिए एक हमको कॉमन फ्रेमवर्क है जिसको लेके आना यहाँ पर जरूरी है। आईएमएफ ने अपना पेपर जो है वो सबमिट कर दिया है, एफएसबी जो है वो भी आने वाले टाइम पे सबमिट यहाँ पर करने वाले हैं, एंड एक सिंथेसिस पेपर भी जो है आरबीआई गवर्नर जिसके बारे में बात कर रहे थे, जो crypto को लेके इतने खुश नहीं है यहाँ पर, वो भी यहाँ पर सबमिट होने वाला है। तो india अपनी तरफ से इनका बोलना ये है कि हमारे कुछ रिकमेंडेशंस हैं, something that we have, IMF और एफएसबी ने जो दिया हमारे कुछ हैं, उसको हम सब के सब देख सकते हैं। अब उस चीज़ को लेके अग्री करना जरूरी नहीं है कि हर कंट्री अग्री करे, लेकिन कुछ ना कुछ सोल्यूशन यहाँ पर चाहिए। तो आई थिंक कि आने वाले टाइम के अंदर हमको चीज़ें सामने देखने को मिल सकती हैं। जितना हम india के अंदर अभी तक सिचुएशन देखी है, हो सकता है कि ये जो रेगुलेशन के uh, जो सजेशंस भी होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्टिव यहाँ पर हो, लेकिन आने वाले टाइम पे जैसा मैं बोल रहा हूँ 2023 is going to be a time जहाँ पर crypto के लिए थोड़ा सा हर्डल रहेगा, बिकॉज रेगुलेशंस फॉर्म होंगे, एंड जब अनरेगुलेटेड मार्केट से रेगुलेशन की तरफ जाते हैं तो टर्बुलेंट राइड थोड़ी सी यहाँ पर लेती है, लेकिन विद टाइम वो सारी चीज़ें फिक्स हो जाती है। bitcoin के साथ हाथ की जितनी भी टर्बुलेंट टाइम आते हैं हमेशा वो रिकवर एंड फिक्स यहाँ पर हो जाता है।
एंड हर इंडस्ट्री में ये चीज़ होता है। तो ये this is going to be something which we'll see in coming days and we'll have to see क्या इंडिया के सजेशंस भी यहाँ पर होते हैं, F S B and I F F को भी लेके किस तरह की चीज़ें आती है, क्योंकि ऑल ओवर द वर्ल्ड पे अगर हम देखेंगे जिस तरह के रेगुलेशन आ रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्टिव यहाँ पर आते हैं, बट कैसे वो अनफोल्ड होते हैं, कैसी चीज़ें होती हैं, वील हैव टू सी। अब इस चीज़ के ऊपर आपके क्या व्यू पॉइंट्स है? एक तो आरबीआई के जो हमारे गवर्नर सिंथेसिस पेपर की बात कर रहे हैं उसको लेके आपके क्या व्यू पॉइंट है, क्या आपको लगता है कि किस तरह के सजेशंस यहाँ पर हो सकते हैं? डू यू थिंक कुछ पॉजिटिव आ सकता है, नेगेटिव आ सकता है? ओवरऑल आपका व्यू पॉइंट क्या है, आप डेफिनेटली कमेंट्स में डाल के बताना, because I also want to know कि आप क्या सोच रहे हो इन सारी चीजों के बारे में। अब नेक्स्ट मूविंग ऑन, यहाँ पर हम बात करेंगे हमारे bitcoin के बारे में। एंड bitcoin के बारे में लास्ट update में, uh, I was talking to you कि अगर आप देखोगे अभी करंटली bitcoin की जो price है यहाँ पर हमको मूवमेंट जो है पॉसिबल इसी तरह का देखने का मिल सकता है। जैसे ये देखोगे आप thirty thousand two hundred thirty one के आसपास भी जो है थोड़ा सा price ऊपर की तरफ जा सकती है, क्योंकि अभी मार्केट में क्या है लोग इतने कंफर्म नहीं है कि हम ऊपर जा रहे हैं नीचे जा रहे हैं, तो लोग जल्दी से लॉन्ग शॉर्ट चेंज कर लेते हैं। price डंप करी तो शॉर्ट ओपन हो गए, पंप करी तो लॉन्ग ओपन कर लिए। तो एक डिसाइसिव मार्केट में लोगों का ट्रेंड जो है एक तरफ थोड़ा सा ज्यादा इंक्लाइन हो जाए, वो करने के लिए मार्केट कभी-कभी एक जोन के अंदर काफी लंबे टाइम तक रखता है। एंड एक जो चीज मैं आपको बता रहा था कि fourteenth of sorry twelfth of April वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। क्यों? क्योंकि वहां पर अब इन्फ्लेशन नंबर्स आने वाले हैं और उसके बेसिस पे डिपेंड करेगा कि यहाँ पर इंटरेस्ट रेट को फ्रीज करते हैं या फिर फिर से बढ़ा देते हैं, उसमें पूरे मार्केट का रिएक्शन यहाँ पर आ सकता है। क्योंकि एक वीडियो भी मैंने किया था कि फेडरल रिजर्व के लिए दोनों तरफ गड्ढा ही है, तो उनमें से दोनों में से जो कम वर्स होगा वो उनको पिक करना, तो वो वीडियो डेफिनेटली आप चेकआउट यहाँ पर करना। तो उसी कारण से अगर आप देखोगे यूजुअली ऐसे कभी भी इवेंट आने वाले होते हैं उसमें उससे पहले मार्केट में थोड़ा सा हमको जंप देखने को मिलता है, लेकिन फिर उसके बाद जो इवेंट पे जो news आती है उसके बेसिस पे फर्दर रिएक्शन देखने को मिल सकता है। तो इसलिए कल यहाँ पर अगर आप देखोगे यूएस के जो इन्फ्लेशन नंबर्स हैं वो आने वाले हैं, वो आएंगे अराउंड 6 PM India time. तो उस टाइम पे थोड़ा ध्यान रखना, मार्केट में जंप और, अ, थोड़ा सा डाउन ट्रेंड अप और डाउन price हमको होते हुए देखने को मिल सकती है, थोड़ा सा केयरफुल रहना वहां पर। एंड उसके बाद जो नंबर्स आते हैं जीडीपी, ये इन्फ्लेशन के जो भी नंबर्स आते हैं, जो एक्सपेक्टेड है कि 5.2, 5.3 आ सकते हैं, अगर उसके अराउंड आते हैं I think that will be really good. लेकिन अगर जो इन्फ्लेशन नंबर्स है वो ज्यादा नहीं मूव करे, अगर आ गया 5.9 ही आ गया या 6 आ गया या उससे ज्यादा हो गया, तो वो काफी नेगेटिव इंपैक्ट कर सकता है और मार्केट को डंप कर सकता है। लेकिन अगर कम आया तो वो थोड़ा सा crypto मार्केट के लिए, बाकी मार्केट्स के लिए भी अच्छा हो सकता है 5.2, 5.3 के आसपास, एंड वो अच्छा एक जंप जो है bitcoin के लिए दे सकता है, जो पॉसिबली फिर अगर bitcoin की price को 30 के ऊपर जाना ही है वॉल्यूम के साथ, उस चीज को कंफर्म करे। लेकिन अगर वो नहीं होता है तो ज्यादा पॉसिबिलिटी ये है, जैसा मैं बात कर रहा था यहाँ पर, कि हम थोड़ा सा ये ऊपर जाओ फिर यहाँ से करेक्शन के चांसेस, क्योंकि यहाँ पर ये काफी स्ट्रॉन्ग जो है ना, ये देखो ये एरिया bitcoin ने बहुत टाइम लगाया था इस एरिया को एज ए सपोर्ट की तरह टेस्ट करने के लिए। देखो आप कितनी बार हम कितने ऊपर गए, बार बार नीचे आए, लेकिन इसने सपोर्ट दिया। अब जब ये जो जोन है जो पहली बार यहाँ पर टेस्ट हो रहा है, अगर इसको हमको ब्रेक करना है, जिसने इतने लंबे टाइम तक सपोर्ट दिया तो अब उतना ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस होना चाहिए। अगर इसको ब्रेक करना है तो उसके लिए हमको काफी पॉजिटिव price मूवमेंट चाहिए अच्छे वॉल्यूम के साथ। वो हो सकता है अगर इन्फ्लेशन नंबर नीचे आए और पॉजिटिव चीजें सामने यहाँ पर आए, नहीं तो अगर वो नहीं आए तो ऐसे जोन पे रिजेक्शन के चांसेस थोड़े से ज्यादा यहाँ पर होते हैं। वैसे मैं तो होप यही करता हूँ कि ऊपर की तरफ ब्रेकआउट यहाँ पर हो जाए, लेकिन we always have this saying right, hope for the best but prepare for the worst. And बाकी डीसी अपना करते रहो, because as I have been saying this is the best time जब मार्केट डाउन है, धीरे धीरे डीसी अपना करते रहो एंड वेट करो 2024 2025 एक टाइम है जहां पर we will see positive movement. I am more inclined towards 2025, वो थोड़ा बेटर होगा, लेकिन this according you can always DC. बाकी ट्रेड कर रहे हो तो यू ऑलवेज हैव अपॉर्चुनिटी। जितना वॉलेटाइल मार्केट उतना पैसे कमाने का चांस यहाँ पर होता है। बस यू नीड टू नो कि आपको पोर्टफोलियो मैनेजमेंट कैसे करना है, रिस्क मैनेजमेंट कैसे करना है, and most of all you need to know whether you are a trader और नॉट, क्योंकि ट्रेडिंग हर किसी की बस की नहीं होती। कुछ लोगों के लिए सिर्फ इन्वेस्टमेंट ही अच्छा होता है और ट्रेडिंग जो है वो एक बिजनेस और एक स्किल होती है जो कुछ लोगों के पास ही होती है। You you also need to analyse कि क्या आप उसके लिए बने हो कि यहाँ पर नहीं बने हो। तो करंटली ये चल रहा है गाइस, कल का जो टाइम है वो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा टू सी यहाँ पर क्या होता है, क्या पॉसिबली जो इन्फ्लेशन नंबर्स हैं वो थोड़े पॉजिटिव आते हैं तो मार्केट अच्छा हो सकता है, अगर नहीं आया तो फिर थोड़े से रिजेक्शन के चांसेस जो हो सकते हैं वो पॉसिबली यहाँ पर हो जाएंगे। सपोर्ट वाइज अगर आप लेवल बोलोगे तो वो आप फिर ये 25, 26 का ओवरऑल थोड़ा लंबे डेज के लंबे टाइम पीरियड के अंदर यहाँ पर हो सकता है। बट लेट्स सी कल यहाँ पर क्या होता है, उसके अकॉर्डिंग फिर मैं आपके लिए एक update वीडियो जो है यहाँ पर लेके आऊंगा। दूसरा बाकी यहाँ पर अगर फंडिंग रेट को देख लेते हैं तो फंडिंग रेट कल जो मैं आपको बता रहा था अपना नूबड़ा एक्सचेंज नेगेटिव था तो ऊपर जाने के चांसेस तो चला भी गया मार्केट। अब फंडिंग रेट जो है थोड़ी सी पॉजिटिव यहाँ पर हो गई है, ऑल्दो कुछ प्लेटफॉर्म पे अभी नेगेटिव है तो इट्स ओवरऑल ओके, बट अभी फ्रीक्वेंट चेंज है तो इतना मैं नहीं देखूंगा। मैं कल तक का वेट करूंगा, जब इन्फ्लेशन नंबर आते हैं ना वो मेन आइडिया देगा, जो भी मूवमेंट होता है ऊपर जाता है नीचे जाता है, उसके बाद मार्केट में क्या रिएक्शन होता है और क्या वॉल्यूम और क्या मूवमेंट है, वो एक बेटर आइडिया यहां पर देगा। तो ये करंटली गाइज आज के लिए जो है ये क्विक update आप लोगों के लिए है। बाकी what are your view points, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर जो यहाँ पर बोल रही है सबसे ज्यादा आरबीआई गवर्नर का जो सिंथेसिस पेपर है उसको लेके क्या व्यू पॉइंट है bitcoin के लेके, व्हाट डू यू थिंक, क्या आपको लगता है कि कल जो इन्फ्लेशन नंबर्स है वो कम आएंगे एंड bitcoin जो है यहाँ पर 30 का ब्रेक करके जा सकता है, या फिर अभी वही मोमेंटम बन रहा है कि थोड़ा सा यहाँ पर लोगों को बुलिश बनाया जाए, बुलिश बनाया जाए, लोग थोड़ा सोचे कि हाँ अच्छा है अच्छा है, क्योंकि नीचे जा ही नहीं रहा, जब भी शॉर्ट कर रहा हूँ लिक्विडेट हो रहा हूँ, और जैसे ही फिर सब सब लॉन्ग हो जाएंगे तभी price का करेक्शन जो यहाँ पर आएगा। What do you think, let us know. फिर कल चेक करते हैं मार्केट में शाम को यहाँ पर क्या होता है, छह बजे के अराउंड। प्लीज बी केयरफुल, जो भी नंबर्स आते हैं we'll update you on Telegram, Twitter, everywhere, तो वहां पर आप फॉलो कर लेना। तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही, बाकी like, subscribe, comment and see you guys in the next video. तब तक के लिए bye and take care, bye bye.